कि गाउं में चलोगे क्यों वो गाउंवालों का फोन आया था प्रोटेस्ट कर रहे हैं गाउं में प्रोटेस्ट किस बात का अपना सरकारी स्कूल था ना बंद हो गया अरा यार बंद नियो यह हूं मर्ज हो यह है मर्ज मतलब मर्ज मतलब अपना गाम में दो सरकारी स्कूल दोनों में बच्चे कम-कम थे, अब दोनों को मर्ज करके एक स्कूल बना दिया, दो स्कूल थे, एक स्कूल बना दिया, एक स्कूल, वो तो बंद ही हुआ है, तो मैं इंग्लिश में बोल रहा हूं, पूरे हर्याना में 300 से ज्यादा स्कूल बंद हो गए है, पूरे देश में 50 की बागल हैं किसी बात की पूरी जानकारी है नहीं बस प्रोटेष्ट कर दो शुरूँ एक बात बता जब कोई भी आदमी अपने बच्चों को सरकारी स्कूल में पढ़ाने को ट्यार ही नहीं है तो उन्स स्कूलों का करेंगे क्या करदो बंद एक बात बता तो अपने के बच्चों को खत्म कर दो. यह क्या logic हुआ? अरे तू अपनी छोड़, एक बात बता, सरकारी स्कूलों में जीतने टीचर्स हैं, क्या वो अपने बच्चों को सरकारी स्कूलों में पढ़ाती हैं? उससे भी बड़ा सवाल यह है, कि वो अपने बच्चों को सरकारी स्कूलों में क्यों नहीं पढ़ाते हैं क्योंकि सरकारी स्कूलों को पढ़ने लायक नहीं छोड़ा गया है स्कूलों में टीचर नहीं है शायद ही कोई ऐसा स्कूल हो जहां पर जितने टीचर्स की जरूरत है उतने टीचर हूँ बैठने के लिए धंकी इमारत नहीं है, कमरे नहीं है, कई स्कूलों की तो छते गिर जाती है, जिस वक्त क्लास चल रही होती है, पीने तक का पानी नहीं है, बैठने के लिए बैंच नहीं है, यहां तक की टॉयलेट तक भी ऐसे होते हैं, कि अगर कोई चला जाए तो मरीज बन के वापिस आए ऐसे स्कूलों में कौन अपने बच्चों को पढ़ाना चाहेगा? उन स्कूलों में एडमिशन के लिए सिफारिशे लगते हैं, एडमिशन नहीं हो पाते, कोन नहीं चाहता अपने बच्चों को सरकारी स्कूलों में पढ़ाना? कोई सरकारी स्कूलों को बनाए तो ऐसा, जिसमें लोग अपने बच्चों को पढ़ाना चाहें, तो बना लो, जब सरकारी स्कूल के टीचर्स बच्चों को अच्छा पढ़ाएंगे, तो सरकारी स्कूल अपने आप अच्छे हो जाएंगे, बता, क्यों नहीं टीचर्स बच्चों को पढ़ाते, मुझे एक बात बता, तू जंगल राज में रह रहा है या एडिमिस्ट्रेटिव सिस्टम में रह रहा है, मतलब यह जंगल राज में होता है, अपने आप ठीक कर लो, अपने आप हो जाएगा, अपने आप सही हो जाएगा, अपने आप गलत हो जाएगा, शेर की मरजी, जिसको मरजी खा जाए, जिसको मरजी छोड़ दे, उसके मूड योपर है, यह ही रण की कैपस्टी है, शेर से तेज दोड सकता है, तो बच जाएगा, नहीं तो उसका शिकार हो जाएगा, यह होता है जंगल राज, administrative system, प्रशास किये व्यवस्था, पता है क्या होती है, जहां पर कोई जवाब दे ही होती है, कोई hierarchy होती है, कहीं check and balances होते है, प्रशास किये व्यवस्था, पता है क्या कहती है, अगर आप teacher nuked करते हैं, या किसी भी महकमे में कोई भी करमचारी nuked करते हैं, तो वो अपने आप काम नहीं करेगा, उससे काम करवाना इसलिए check and balances होते हैं, जवाब दे ही तै की जाती है, तो वो काम नहीं करेंगे या काम करेंगे, यह देखने के लिए headmaster या principal को नियुक्त किया जाता है, और system यह मान कर चलता है, यह principal भी अपनी मरजी से काम नहीं करेगा, उसके ओपर भी BO की नियुक्ती होगी, और वो भी अपनी मरजी से काम नहीं करेगा, उसकी जवाब दे ही तै करने के लिए DO की नियुक्ती होगी, DO की ओपर और अधिकारी होगा, उसके ओपर और अधिकारी होगा, उसके ओपर शिक्षामंत्री होगा, उसके ओपर मुख्यमंत्री होगा, यानि अगर कोई एक teacher किसी school में सही स नहीं पढ़ा रहा है तो यह सिर्फ उस टीचर का फेलियोर नहीं है सिर्फ उसकी घल्टी उसकी कमी नहीं है यह पूरे के पूरे इस सिस्टम की शिक्षामंत्री की मुख्यमंत्री तक की जिम्मेदारी है यह पुरा का कुरा सिस्टम जब कॉलैप्स होता है तब जाकर कोई करमचारी अपना काम सही से नहीं करता है ह vaccinated तुम ये कहने हो कि मतलब हिंदूस्तान के हरियान राझाके जीन्द इधीले किसी तस्षीलिके किसी गाऊं के की कौने में बने हुए सरकारी शकूल में एक अध्यापक पढ़ा नहीं रहा तो उसके लिए और उसको हटाओ नोकरी से, किसी और को लगाओ, और क्या बात करते हो, सरकारी स्कूलों के टीचर्स अपना काम नहीं करते, यही सरकार होते हैं, यही सरकारी करमचारी होते हैं, जब इन लोगों की ड्यूटी लगा दी जाती है, कि जाके पता करो, गाओं में कितने लोग खु लेती है, वो काम तो बड़े अच्छे से कर देते हैं टीचर्स, पता है क्यों, क्योंकि सरकार टीचर्स से वो काम करवाना चाहती है, शिद्दत से करवाना चाहती है, इसलिए वो काम करवा लेती है, लेकिन यही सरकार नहीं चाहती कि यह टीचर्स स्कूलों में पढ़ाएं, इसलिए मैं भी मानता हूँ, बहुत सारे टीचर्स अपना काम इमानदारी से नहीं करते होंगे, क्यों उनको पता है, कोई check and balance नहीं है, कोई जवाब दे ही नहीं है, और सरकार खुद नहीं चाहती, कि सरकारी स्कूलों में पढ़ाई हो, ताकि बच्चे धीरे-धीरे स्कूलो हो जाएगा, लोग साफ सफाई रखने लग जाएं, तो अपने आप स्वच्चता हो जाएगी, लोग प्रदूशन फैलाना बंद कर दें, तो अपने आप परियावरन अच्छा हो जाएगा, administrative system में लोग अपने आप नहीं करते, system तै करता है कि आपको क्या करना है, देश च रुक एक बर, एक लिस्ट में इसी की निकाली थे मैंने, अपने देश में बहुत सारे लोगों के ये लगता है कि टीचर्स की सेलरी बहुत है, लेकिन जो दुनिया के अच्छे अच्छे देश है न, जहां पर अच्छा education system है, life living standard है, जहां का वीजा लगवाने के लिए 80 लाख रुपे सालाना, बता महीने की कितनी सेलरी हुई, जर्मनी में 63,000 यूरो, वो भी लगवग 80 रुपे के बराबर है, उसको भी 80 से गुना कर, आगया जा निदरलेंड में 60,000 यूरो, ऑस्टेलिया में 98,000 लगवग 1,00, डॉलर, यूसे में 60,000 डॉलर, आयरलेंड में 48,000 डॉलर, देन्मार्क में 47,000 यूरो, आउस्टिया में 45,000 यूरो, तुम लोगों को ये लगता है, कि हमारे देश में पीचर्स की सेलरी तो पता नहीं, बहुत ज्यादा है, प्रैविट स्कूलों में तो 20,000 में पढ़ा रहे हैं, जब सरकारी स्कूल वालों की 20,000 रुप जब वो भी कर दोगे, तो वो भी आएंगे कि रोटी की भी जरूरत नहीं, सिर चुपाने के लिए बस छट दे देना, तो हम पढ़ा लेंगे, कितना नीचे जाओगे, बनना तो है मेरी का कनाडा है, लेकिन नीतिया तुमें सोमालिया जैसी चाहिए, इसलिए तो हमारे दे का ऐसा कोई भी कशित देश उठा कर देख लो, वहाँ पर शिक्षा मुफ्थ होगी, या बहुत-थोड़ा-बहुत खर्च करके कोई भी अपने बच्चों को अच्छी शिक्षा दे सकता है, स्वास्थ्र से वहाई मुफ्थ होंगी, या फिर थोड़े बहुत-खर्चे पर 28% तक GST देता है, दूद दही तक के उपर भी tax है, पानी तक के उपर tax है, कहीं income tax, कहीं property tax, कहीं जुर्माना है, कहीं toll tax, गाड़ी लो तो tax, सुई लो तो tax, हवाई जाहज लो तो tax, 25 तर है कि tax देता है, पैदा होने वाले बच्चे से लेकर मरने वाले आदमी तक इस देश में हर कोई टेक्स देता है, एक बिखारी से लेकर अडानी अंबानी तक इस देश में हर कोई टेक्स देता है, लेकिन बदले में सरकार क्या देती है, अगर बदले में सरकार हमारे बच्चे को education तक नहीं द लोगों के बच्चे कहां पढ़ेंगे जो लोग दिन में 100 रुपे कमा के लेके आते हैं और 80 रुपे का पववा पीके सो जाते हैं बीवी को पीट के वो बच्चे कहां जाएंगे अगर ऐसी ही सोच कुछ साल पहले और लोगों की होती तो ना तो किसी मल्ला के बेटे को अब्दूल कलाम देश के राश्टपती बनना था और नहीं किसी चाय बेचने वाले के बेटे को प्रधान मंतरी बनना था जाके पढ़ लोगों का इतिहास जीवनिया, कौन से सेंट जोसफ कॉन्वेंट स्कूल में पढ़े थे, इनी सरकारी स्कूलों में पढ़के इतने बड़े लोग बने हैं ये, और कॉन्वेंट स्कूलों में अपने बच्चों को पढ़ा कर चोड़ा होने वालों, याद रखना कुछ सालों के बाद अपने इनी चिंटु मिंटु का नाम सरकारी कॉलेज, सरकारी उनिवस्टी, सरकारी IIT, सरकारी IAM, NIT, सरकारी संस्थानों की लिस्ट में ढूंडते हुए मिलोगे, तब तो नहीं कहोगे, कि ना हम तो अपने बच्चों को सरकारी उनिवस्टी में नही सरकारी college में नहीं पढ़ाएंगे तब भी पढ़ा ले ना अपने बच्चो को private college में या पर private University में पता है क्यों कि private University से ३र्शी सरकारी स्कुलों का भी यही रूत्बा था लेकिन धीरे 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 हालात ऐसे कर दीए कि आज सरकारी सकूलों को बंद करने की मांग वो लोग कर रहे हैं जो खुद सरकारी सकूलों में पढ़कर यहां तक पहुँचेए मेरा उपर क्यों करम हो रहा है मैं तो सिस्टम को सुधार हो न यह क्या बात हुई सरकारी स्कूलों को बंद कर दो सरकारी अस्पतालों को बंद कर दो सरकारी बस्तेवा को बंद कर दो सरकारी रेलवे को बंद कर दो यह सारी चीजें अगर सरकारी बंद हो जाएंगी यह सारी इन वालोग लोग दे OP स्कूल में दो ओठ हो खेयла संडे की चुटी संडे की सैटेड़े की चुटी फिर ओड़ी दिवाली मतलब छुटी चुटी पताने कितनी चुटी होती है तनखा साथ जार सतर जार रुपरी और यहां देखो दिन रात मतलब दुकान में काम करा ओड़ी दिवाली किते बारत वार पतानी चुटी होए नहीं होए नो दस घंटे कम से कम दुकान खोलते हैं, दिन रात मैंनत करते हैं, तब जाके दो पैसे आती हैं गर मैं असली समस्या तो यह है ना, मेरी बुआ का लड़का सरकारी लगा हुआ है, मेरे चाचा का लड़का सरकारी लगा हुआ है, मेरे पडोस में सरकारी लगा हुआ है पूरे महले में एक बच्चे को नौकरी मिल जाए, तो सारे महले में आग लग जाती है, इस जलन का क्या करेंगे भाई साब, बस लोगों को ये चाहिए, कि अभी हमारी एक आग फूटी हुई है, तो सामने वाले की दोनों फोड़ दो, और सरकार भी से बात को बहुत अच्छ सामने वाले की जो दोनों आखे हैं, वो सलामत रहनी चाहिए, और मेरी एक आग फूटी हुई है, उसका इलाज करवाओ, तब पता चलेगा सरकार क्या करती है,